होगा। महादेव उनको तीन सूत्र करेगा, महादेव जरूर दया करेंगे उसके ऊपर, लेकिन विश्वास करेगा तब। बिना विश्वास का कुछ नहीं मिलेगा दीदी। अगर हम विश्वास करते हैं कि नहीं मेरा पति कितनो बुरा है फिर भी मेरा मेरा ना है, वो मेरा ना है, छूट नहीं ना जाएगा। लाख कितनो पियक्कर है खियक्कर है फिर भी तो मेरा है वो, उसको कैसे छोड़ दीजिएगा। जिसको हाथ बा माता पिता धरा दिया एक बार, उसी को साथ में जीवन बिताना है, चाहे हंस के बिताए चाहे रो के बिताए। तो वही हमारे देवा के देव महादेव है। अब न जबै दूसर दुआरिया चाहे जीवै मरबै। अब दूसर दुआरिया जाए के बाद कोई उपाय न हो दीदी। ये कहल जाए है ना, जकरा महादेव के चरण में पेट न भरतै ओकरा कहीं कोई देवी देवता तर पेट न भरे वाला है। ये अटल विश्वास हम लोग का साहब भैया कहे हुए हैं कि इस मंच पे आने वाले आदमी आदमी तो कोई गुरु हो ही नहीं सकता है, और ना आदमी के अंदर वो शक्ति हो सकता है कि गुरु हो सकता है। ये नहीं भूल से हम लोग समझेंगे कि फलाने भैया महादेव हो गए, फलना दीदी महादेव हो गए, अरे उनकी क्या पावर है कि महादेव बन जाएंगे। देवा के देव महादेव उनको वाणी द्वारा में घुस जाते हैं, उनको वाणी के द्वारा मुखौटा में घुस जाते हैं कि वो वाणी बोलता है उसको पर अमल कर देते हैं तो हमको अच्छा हो जाता है। आज जो हमारे गुरु बहना जो आई है, एक महीना से बहुत झुरझुरा रही बेचारी, लेकिन आज यहाँ पर आया है ना, बहुत आत्मा खुश हो गया है। और इनका जो भी समस्या कष्ट है सब महादेव आप दूर करेंगे जरूर। आज से ही लगातार हंसते ही रहेंगे, जैसे पहले हर समय हंसते रहते थे उसी तरीका आज से इनका हंसना स्टार्ट हो गया एकदम। हम तो चलिए अपने गुरु का चर्चा से ही जुड़ते हैं हम लोग। आइए सुधा गुरु बहना से तीन सूत्र सुनते हैं। जो भी गुरु बहना का भेंट करना होगा दीदी से, सोमवार के एक बजे से स्टेडियम गेट पर चर्चा होता है, उसी स्थल पर आप दीदी से मुलाकात कर सकते हैं।
देवादेव महादेव अपने शिव गुरु के चरणों में कोटि कोटि नमन करती हूँ। मेरा नमन स्वीकारो स्वीकारो। माता रानी के चरणों में कोटि कोटि नमन करती हूँ, मेरा नमन स्वीकार हो। तीन सूत्र के दाता साहेब भैया लीला आनंद दीदी के चरणों में कोटि कोटि नमन करती हूँ, मेरा नमन स्वीकार हो। उपस्थित सारे गुरु भाई गुरु बहना के चरणों में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो।
साहेब भैया के माध्यम से हम लोग को तीन सूत्र मिला है दीदी। तीन सूत्र के पालन करना है। पहला में दया मांगना है, दूसरा में चर्चा करना है, तीसरा में एक सौ आठ बार अपने गुरु के चरणों में प्रणाम करना है। पहला में दया मांगना है, मन ही मन कहना है, भाव से, प्रेम से, श्रद्धा से, हे शिव आप मेरे गुरु हैं, मैं आपको शिष्या हूँ, मुझ पर दया कर दीजिए। हे शिव आप मेरे गुरु हैं, मैं आपको शिष्या हूँ, मुझ पर दया कर दीजिए, सरकार दया कर दीजिए। हे शिव आप मेरे गुरु हैं, मैं आपको शिष्या हूँ, शिष्या पर दया कर दीजिए। हे शिव आप मेरे गुरु हैं, मैं आपको शिष्या हूँ, उस शिष्या पर दया कर दीजिए। दूसरा सूत्र है, जन जन को बताना है, कहना है कि हे भैया हे दीदी, हमने शिव को अपना गुरु बना लिए हैं, आप भी बना लीजिए ना, आपको गुरु है, हमको भी हो सकता है। बना कर देखिए, आजमा कर देखिए, हमारे महादेव के कितना कमाल के गुरुदेव है। देवादेव महादेव है, आदि गुरु है, जगत गुरु है, जन जन के गुरु है, हमारे गुरु है। तीसरा में एक सौ आठ बार पंचाक्षी मूल मंत्र से अपने गुरु के चरणों में ध्यान लगा के माला हो या मन के माला से, रुद्राक्ष के माला से कोई टाइम में अपना गुरु के नमन करना है। एक सौ आठ बार नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय से प्रणाम करना है। यदि एक भी प्रणाम गुरु के पास चला जाएगा, मेरा जीवन के नैया धन धन कर देंगे, भवसागर के नदी पार कर देंगे महादेव शिव गुरुदेव महादेव। आज के चर्चा इसी क्षण से पल भर के लिए रख दे रख रही हूँ। आगे पल के लिए दया मांगती हूँ, भैया दीदी से मदद मांगती हूँ, आशीर्वाद मांगती हूँ। भैया दीदी इतना दया करिए कि हम अपना चर्चा में जाए और एक दो बात सुने गुरु भाई बहना सबसे और सीखी। हे महादेव शिव आप मुझे ज्ञान दीजिए कि हम आपको कार्य करें और तीनों सूत्र के पालन कर सकूँ। हे महादेव दया करो।
सर्वप्रथम अपने जगत पिता देवाधिदेव शिव गुरु के चरणों में कोटि कोटि नमन करती हूँ। मेरा नमन स्वीकार हो, स्वीकार हो। जगत जननी माता भवानी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ। मेरा प्रणाम स्वीकार हो, स्वीकार। तीन सूत्र के दाता साहेब भैया शक्ति स्वरूप नीलम दीदी के चरणों कमलों में मैं विभा रानी कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ। मेरा प्रणाम स्वीकार हो, स्वीकार। भैया के माध्यम से मुझे तीन सूत्र पालन करने के लिए मिला है। पहला सूत्र है दया। दया का <coughs> मन से, तन से, भाव से, विश्वास से मांगना है कि हे शिव आप मेरे गुरु हैं, मैं आपकी शिष्या हूँ, मुझ शिष्या पे दया कर दीजिए। हे शिव आप मेरे गुरु हैं, मैं आपकी शिष्या हूँ, मुझ शिष्या पे दया कर दीजिए।
<laughs> हे शिव, आप मेरे गुरु हैं, मैं आपकी शिष्या, मुझ शिष्या पे दया कर दीजिए, दया कर दीजिए, हे जगत पिता दया कर दीजिए। ऐसे नमन करना। अभी का चर्चा गुरु के चरणों में रखती हूँ, आगे के लिए प्रतिपल चंद गुरु से दया की अर्चना करती हूँ कि हे हे दया के सागर, मेरे बाल बच्चा मेरे पति पे दया करिए, दया माया कर।
आपकी महादेव जाने।
मैं अपने जगत गुरु को कोटि कोटि नमन करती हूँ, मेरा नमन स्वीकार हो। साहब और दीदी को कोटि कोटि नमन करती हूँ, मेरा नमन स्वीकार हो। यहाँ पर उपस्थित सारे गुरु भाई बहना को कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। साहब दीदी के माध्यम से हमें तीन सूत्र मिला है। पहला है अपने गुरु से दया मांगना, क्योंकि दया में हर चीज़ समाहित है। आप घर के कोई भी कार्य करते रहिए, अपने गुरु से दया मांगते रहिए, क्योंकि हमारे शरीर को साफ करने के लिए सरफ साबुन से साफ करते हैं, और मन के मैल जो है कि गुरु से दया मांगते मांगते ही साफ होगा। क्योंकि मेरे अंदर तो बहुत सारा मैल बैठा हुआ है, हर किसी को बुराइयां लेके बैठे हुए हैं, तो दीदी दया से ही हमारे अंदर का बुराई जाएगा। तो हर समय झाड़ू लगाते समय दया मांगिए कि हे शिव, आप मेरे गुरु हैं, मैं आपकी शिष्या हूँ, मुझ पर दया कर दीजिए। बर्तन धोते समय दया मांगना है, खाना बनाते समय दया मांगिएगा तो भो, भोजन भी पवित्र होगा। और हमारे शिव भाव के भूखे हुए हैं, क्योंकि हमारे गुरु जिस तरह से बच्चा से प्रेम करते हैं, उस तरह से हम अपने गुरु से प्रेम करें। बेटा भतार से प्रेम उसी तरह से महादेव से करना है। हम लोग तो अपने आप में हम लोग ढूंढे खराबी को कि कितना गंदगी हम लोग में भरा हुआ है। एक दूसरे को कथन लेके हम लोग बैठते हैं, लेकिन हम लोग में समझदारी नहीं है कि दूसरे को कथन करने वाला को कभी अच्छा नहीं होता है। तो हमारे गुरु <clears throat> हमारे गुरु इसलिए उपस्थित हुए हैं कि सारे घर में रावण पैदा ले रहा है और राम नहीं है, तो हमारे गुरु इसीलिए हर जमान पर शिव नाम होना चाहिए। दीदी अपने में समझदारी करना चाहिए, किसी को देख के जलना नहीं चाहिए। कोई कितनों आगे बढ़ रहा है, अपना तकदीर को तक, तकदीर पर निर्भर करना चाहिए कि मेरे किस्मत में जो रहेगा वही होगा। दीदी सबूरी से सब कुछ होता है। आज हम बहुत भटक रहे हैं, लेकिन फिर भी कोई कोई गुरु बहिना हमको इतना समझाती है, इतना सबूरी देती है, उसी सबूरी पर हम चलते हैं। दीदी मेरे घर में भी चर्चा चर्चा स्थल पर जाने के लिए मेरे खुद अपने आदमी बहुत टॉर्चर करते थे कि नहीं जाओ, लेकिन आज वही आदमी पूछे हैं तो बोले हैं कि जाओ। हमको बहुत अच्छा लगा कि कैसे कहे हैं जाने के लिए। तो हम गुरु के दये न बरस रहा है दीदी कि हमको जाने के आदेश मिला है, चर्चा के समय हुआ है, हम ऐरन छोड़ दिए। हम कहे जा रहे तो जाओ, डांट के बोले, लेकिन जाने के लिए तो कहे। हम बहुत खुश हैं कि कैसे कहे जाने के लिए दीदी। तो हमारे गुरु को दया तो हमेशा बरसता है। जब चर्चा के समय होता है, पहले हम उठते थे 3 बजे नमन करने के लिए। 3 बजे भोर में उठते थे, मुंह हाथ धोते थे, लैटरिन जाते थे, साफ करते थे लैटरिन को, झाड़ू लगाते थे, बर्तन भी धो देते थे और 4 बजते बजते नमन पर बैठते थे। इधर कुछ तबीयत खराब हो गया है तो हम 4 बजे उठते हैं, 4:30 में नमन पर बैठते हैं दीदी, और 5:30 तक के हम नमन पर से उठते हैं। तो नहीं उठते हैं तो ऐसा लगता है कि कोई दरवाज़ा जोर जोर से पीट रहा है। बुझाएगा कि दरवाज़ा कोई पीट रहा है तो हमको बुझाएगा कि तो मतलब हम नमन नहीं किए हैं। फुरफुरा के उठते हैं और जल्दी से जाके बरस करने लगते हैं और हल सीना पानी गैस पर चढ़ा देते हैं, गर्म हो जाता है तो ठंडा में फेंट के नहा के गुरु के नमन पर बैठते हैं। इतना हम कर लेते हैं दीदी। आज भैया जा रहे थे उधर से तो बोलते हैं कि दीदी प्रणाम गुरु बहिना। तो हम कहें भैया प्रणाम, चाय पी लीजिए ना। तो भैया बोले अभी तुरंत चाय पी के आए, 6 बज रहा था। तो भैया से सुबह ही में दर्शन हमको हुआ। तो कहे भैया आप आइएगा ना गुरु के चर्चा में, तो हाँ जरूर आएंगे। तो दीदी देखिए सच्चे मन से भैया तो दर्शन हो गए, हमारे गुरु के शिष्य और हम शिष्या मिल तो गए। सच्चे मन से जिस तरह से नमन करके निकले हैं चाय लेके, उसी समय भैया से दर्शन हो गया है। तो हम कहें कि आज तो हमको बहुत अच्छा अपना गुरु भाई से दर्शन हुआ है, आज का दिन मेरा अच्छा कटेगा। तो गुरुए के बारे में बतिया लिए कि चर्चा में आइएगा, तो ये बोले कि हाँ आएंगे दीदी, चर्चा में आएंगे। और देखिए दीदी दूसरा है जन जन को बताना है, और तीसरा अपने गुरु के चरणों में 108 बार नमः शिवाय से प्रणाम करना। थोड़ी देर के लिए मैं अपना चर्चा को गुरु के चरणों में समर्पित करती हूँ। आगे के लिए महादेव से पल प्रतिपल क्षण प्रतिक्षण दया की याचना करती हूँ।
7:30 बजे फोन हुआ, बड़ी दीदी फोन की, कन्हाई तो हाँ दीदी बोलू ना प्रणाम, गोर लगै छी दीदी। तो खुश रह बौआ। तो की बात कहू दीदी, के सेवा हमरा से होत? तो बौआ रे 4:30 बजे भोर में भैया के स्टेशन छोड़ देवे के हो। तो हम कहलिए हो दीदी हम तो भाड़ा के गाड़ी चलबै छियो, हमरा तो 8 बजे गाड़िए लगवा ली, तो कैसे हम अबो 4:30 बजे भोर में? ऐसन कहब कि तोरा दूरा पर अंगना में कैंपस में गाड़ी लगा देबो आ हम भोरे अपना चल अबो हम, काहे कि ओकरा दूरा पर लगावे जबो तो उतना भोरे तो गाड़ी, गाड़ी देतो न। हाँ बेटा बहुत अच्छा बात बोल रहे, हिये आके गाड़ी लगा दिए।
कहली चलिए भाई, गए दीदी के यहाँ गाड़ी लगा दिए राते। इसके बाद में वहाँ से आने के बाद में देखिए ना महादेव तीन मरते उठा दिए, बिना फोने कैले बिना अथिए कैले। तीन मरते दीदी सपना में आके, रे बउआ नमन के टाइम हो गलो, नमन न करबही। उठे पहला मरते। तब हम कहे कि अरे वाह साला नमन के टाइम सही। फिर एक उस समय टाइम हो रहा था, दो बज रहा था। हम कहे दो बजे रात में इतना बोरे बोरे हम नमन करके आप पागल लेखा रोड पर कैसे बुआएंगे हम। अच्छा चल रे मन सुत रही जी, फिर अभी साढ़े चार बजे भोर में न जाए के। फिर एक झलक सुत गेली। फिर कहे कि रे बउआ नमन के बकरी चरावे ला ही छोड़ देबी का। फिर जब नींद टूटैया तो ओखनी नींद टूटलक तो कै बजे, तीन बजे। फिर कहै छी कि न इतना भोरे हम नमन करके हम कहाँ जाऊ बुआई के लेल ठंडा में, कहीं ठंडा उंडा मार देलक तो बस। फिर सुत गेली हम, फिर सुत गेली। फिर ओकरा बाद में तीसरा मरते में दीदी रात चार बजे भोर में कहे रे कन्हैया हम आब न बचबौ रे कन्हैया, जल्दी गाड़ी लेके आ रे कन्हैया। कहली बाप रे बाप, दीदी हमरा सबके इतना आगे बढ़ावे वाला आदमी दीदिए चल जतै तो हमरा सबके देखे वाला कौन होत। न हो महादेव ऐसा न करिह तू हमरा साथ, हमरा अच्छे अच्छे खबर सुनैह। उतना ही में जैसे नींद टूटलक, नींद टूटला के बाद में हाली से नहीं हम नमन भी न कैली, पहले कहली कि नहीं जो काम सरकारी में जो वादा किए हुए हैं वो वादा पहले निभाएंगे तब जाके हम अपने गुरु के चरण में नमन करेंगे। आए गए वहाँ से गाड़ी स्टार्ट किए, भैया के बैठाए, बैरिया छोड़े। बैरिया छोड़ने के बाद में हम गीता दीदी इसमें क्रॉस कर रहे थे तो गीता दीदी के देख रहे गिलास लेके जा रहे थे चाय के दुकान। चाय के दुकान पर इधर तरफ देख रहे जो उस घर से निकले हैं इधर आ रहे थे। फिर हम दूसरका में रिटर्निंग आए हैं, देखो गुरु भाई भेटा गए हैं, तो हम कहे गुरु भाई चाय पीजिएगा? तो हाँ हाँ गुरु भाई पी लेंगे, आप तो जो पिला दीजिएगा वो पी लेंगे हम, चलिए चाय पीते हैं। चाय पिए हैं, उतना ही में उधर से आ रहे थे तो राते दस बज के ग्यारह, दस बज के पैंतालीस मिनट पर फ़ोन गया, हम सो गए थे। फिर उन नंबर से हम सवेरे फ़ोन किए कि भाई नया नंबर में मेरे मोबाइल में है किनका, पहले पता करके तो देख ले कौन गुरु भाई है कौन गुरु बहना है, कहीं हो सकता है गाड़ी का ज़रूरत होगा। फ़ोन किए तो भैया उठाए, तो हम कहे भैया आप कहाँ से बोल रहे हैं? तो कह रहे कि भैया हम कारिक बाबा मंदिर तर से विभा गुरु बहना के यहाँ से हम बोल रहे हैं। तो हम समझ गए वो आप गुरु भाई बोल रहे हैं ना? हम बोले हाँ। अच्छा ठीक है, हम इतना बजे समय फोन आया था, इस चलते हम पूछ लिए। तो हमको गुरु भाई क्या कहते हैं कि आज आपका प्रोग्राम होने वाला है ना, उसका आज आपको रिकॉर्डिंग होगा, वीडियो होगा, से आप तनका बढ़िया से कपड़ा उपड़ा पहन उन के आइएगा। तो हम कहलिए हो भैया, हमरा जे महादेव दिले हथुन वही न पहन के अबो आय। और हम प्रोग्राम करे न अबै छियै भैया हो, हम अपना गुरु के चर्चा में अबै छियै, हमरा प्रोग्राम करे के औकात न है, न पावर है हमरा। एक्टिंग करे अलियो है, एक्टिंग करके चल जाओ। ना जाने इंटरवल कब होगा, कब हम लोग का एक्टिंग खत्म हो जाएगा कहानी पर, ये भी हम लोग नहीं जानते हैं। यहाँ एक्टिंग के दुनिया में आए हुए हैं, एक्टिंग करते करते चले जाना है। तो हम लोग कहेंगे क्या रे ई मर गेलै के, मर न गेलै, इंटरवल में खत्म हो गेल, मेला में भुला गेल। कही ना मेला में सैया भुलायल हमार अब का करी। मेला में सैया सबके भुलायल बा, तो एके गो गुरु बहने का वह सैया न ना है, गुरु भाई का भी सैया है। कौन है सैया? पति परमेश्वर। सबको सैया प्रिय प्रिय पिया, पिया का मतलब सबको पिया है वो। हमारे भी पिया है, आपके भी पिया है, आपके भी गुरु हो सकते हैं, मेरे भी गुरु हो सकते हैं। वो सबको गुरु है। जो दया मांगे गुरु बहना उनको भी दया करेंगे, जो नहीं दया मांगते उनको पर भी दया करते हैं, क्योंकि भोले दानी न है, वो पर्सन तुरंत खुश हो जाते हैं। इसलिए इस मंच से जो बोला जाता है, यहाँ तो आप हमको बहुत अच्छी लग रहा है कि धीरे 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 हम देखते हैं ना कि चनक ये जो स्थल जो है आने वाला समय में साल भर छः महीना के अंदर में ये स्थल नहीं रहेगा, ये धाम हो जाएगा। यहाँ जो भी आदमी जो चीज़ मानसिकता पूरा करके आएगा मन सोच के, उसको निश्चित है कि पूरा होना है। ये मन से बोल रहा है दीदी, हमारी औकात नहीं, हमारे गुरु बोलवा रहे हैं। लेकिन जो आएगा ईमानदारी से, सो तीन सूत्र जो करेगा ईमानदारी से उसी को मिलेगा। चौथा सूत्र में पांचवा सूत्र में जो जुड़ेगा उसको कोई फायदा लाभ नहीं होगा। आएगा, कहता है ना कि बउआ रे आएगा चिड़िया दाना खाएगा, चिड़िया दाना खा के चला जाएगा, मिलेगा कुछ भी नहीं। बाद में यही जीवन का अपना आधार है हम लोग का। साहब भैया का तीन सूत्र का मुखौटा है, उन्हीं का दया है कि हम लोग का पर जो आज हमको इस सिकंदरपुर से, कहाँ सिकंदरपुर हमार घर है, चल अलिए ये ब्रह्मपुरा नगरिया में हम आए। हमरा पहले औकात रहे कि इतना गुरु भाई गुरु बहना के बीच में बढ़ जाती है। पहले कथी कथी है कहाँ से कौन मर्दाबा चलो बेगरा देगरा जल्दी। लेकिन आज देखियो महादेव के दया कि साहब भैया ऐसा न बना दिलखिन सबके, ऐसा रिश्ता में न बांध दिलखिन। आब बुझाई कथी कौन चीज बुझाई है, कथी कहै छी हम सब? प्रणाम गुरु भाई, प्रणाम गुरु बहना। अपना दूरा पर अगर गुरु बहना गुरु भाई आ जाते उतना मन भारी नहीं होता है, लेकिन कोई अगर गोतिया दियाद अगर आ जाता है मन भारी हो जाता है। क्यों हो जाता है? कि उसके लिए टाइम से भोजन बनाना पड़ेगा, सब्जी काटना पड़ेगा, मसाला पीसना पड़ेगा, आटा सानना पड़ेगा। वो भी दिक्कत नहीं मानना, ना जाने ना जाने कि भगवान का रूप वो आ गया है, वो भी इतना सेवा कर लीजिएगा बहुत बड़ा आनंद मिलेगा। लेकिन गुरु का, गुरु भाई गुरु बहना क्या बात करने जाता है? केवल अपना गुरु के बारे में बातें करने जाता है। वो ना खाने के भूख रहता है उसको, ना पीने के भूख रहता है। महादेव एक मरते खिलाते हैं और टनाटन चौबीस घंटा दौड़ाते रहते हैं। हम तो कभी-कभी भर भर दिन भूखले रह जाते हैं, नहीं फिर भी चर्चा में आते हैं। हमको कोई परेख नहीं सकता है कन्हई गुरु भाई आज भूखले है। कई बार इस स्थल पर, ये स्थल से बोल रहे हैं दीदी, कई बार इस स्थल पर हमने भूखे आए हैं और यहाँ से चर्चा में से जाने के बाद में घर में दाना ग्रहण किए हमने, क्योंकि हमको लेट हो गया। देख रहे हैं कि हमको पंद्रह मिनट टाइमे है ना, इसमें हम खाना खा सकते हैं, हर बड़ा के खाना खाएंगे नहीं। पहले अपने गुरु का चर्चा है, खाना तो सब दिन खाएंगे, लेकिन गुरु का चर्चा अगर छूट जाएगा आज के दिन, कल तो नहीं ना आएगा, आज का ज्ञान कल नहीं ना मिल पाएगा। जो दीदी से आज मिल ली है कल ही दीदी शायद मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है, ना जाने किसकी पर की कब दया महादेव बरसा देंगे, ना जाने जो जमीन में है वो आसमान में कैसे चला जाता है, वो सब गुरु का दया है। इसलिए हम लोग का घबराएंगे नहीं, घबराएंगे कभी नहीं, तीन सूत्र में कभी भी नहीं घबराएंगे हम लोग। संतोष धरेंगे, धैर्य धरेंगे, हिम्मत रखेंगे, हम होंगे कामयाब एक न एक दिन। गुरु बनाएंगे एक दिन एक दिन कामयाब। तो चलिए, आपका नाम क्या है दीदी? हम्म? आइए सरस्वती गुरु बहना से अपने गुरु का चर्चा सुनते हैं। समय भी हो चुका है, क्योंकि हमारे गुरु बहना सबको अब खाना बनाने का भी समय हो चुका है। जाएंगे तब ना जो गरम गरम बना के देंगे गुरु भाई सब।
सबसे प्रिय क्या चीज़ है? भोजन। अगर समय से मिल गया तो सारा भगवान अच्छा लगने लगता है। और पेट में दाना नहीं है, पेट में दाना नहीं है तो भोजन में भी मन नहीं लगेगा। इसलिए भोजन और भोजन दोनों का जरूरत।
सर्वप्रथम अपने महेश्वर शिव के चरणों में मैं कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ। सरस्वती देवी मेरा प्रणाम स्वीकार करिएगा। साथ में मैया भवानी के प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार। यहाँ पर जितना उपस्थित दीदी भैया बैठी हुई हैं सबके चरण में मैं सरस्वती देवी प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार करिएगा। हरिंद्र भैया के माध्यम से, दीदी भैया के माध्यम से तीन सूत्र मिला है। पहला सूत्र है अपना गुरु से दया मांगना कि हे शिव आप मेरे गुरु है, मैं आपको शिष्या हूँ, मुझ शिष्या पर दया करे। हे शिव आप मेरे गुरु है, मैं आपको शिष्या हूँ, मुझ शिष्या पर दया करे। और दूसरा है जन जन के बताना है, देखिए दीदी मैं महादेव के गुरु बना है, आप भी गुरु बनाइए। देखिए भैया मैं महादेव के गुरु बना है, आप भी गुरु बनाइए। महादेव अंतर्यामी है, घटघटवासी है, देवों के देव महादेव है, उनको पास में दया के भंडार है, वो दया करते हैं। अपने ला भिखारी है, दूसरे ला दानी है, सब शिव शिष्या ला भी दानी है, उनको गुरु बनाइए। मैं देवों के देव है, हमको भी गुरु भी हो सकते हैं। और तीसरा है अपने गुरु के चरणों में एक सौ आठ बार नमन करना है। किसी भी पूजा करने जाइए, चाहे सो के उठिए, पूजा नमन कीजिए। मैं यही वाणी से मैं गुरु के चरणों में कुछ देर के लिए रख रही हूँ। मैं गुरु से दया मांगती हूँ कि हे महादेव आप मुझ पर दया करें कि हम आपको नमन करूँ, चर्चा करूँ, दया मांगूँ।
जो दीदी सब बचे हुए हैं सब दीदी तीन सूत्र कर लीजिए आप लोग, सबको आदेश हो गया, आप सब लोग तीन सूत्र वहीं से कर लीजिए। तीन सूत्र आप लोग वहीं से सब लोग कर लीजिए, अपने गुरु के प्रणाम कर लीजिए।
तो कहै छौ महादेव उठावल हथिन, हमनी का ज्ञान न रहलक ह, बाकी अब धीरे धीरे समझ में आ रहा है। जिन ठोकरही ना गुरु के, फिर उनका चरण में झुके के हो जाए। महादेव के चरण ध के ना देखा नमन, बाकी एक सौ आठ वाला नित्य दिन करे के गुरु बहिना पाँच बजे नमन उमन करते उठते हमरा पाँच सात हो जावे तो पोतिया सबके उठाए मम्मी लग में सुतल है, गे बुआ उठना पढ़ ना, गे गुरु के नाम लेके पढ़े ना, दया मांग के पढ़ ना, गे नमन कऽ के कब पढ़ ना। तो पोतिया से उठता तो बैठ के पढ़ता। ई है महादेव के कथी देवे के कोठा अटारी या धन सर्वत सबके मिलत दथुन, ज्ञान दथुन कि निमन से कमाओ खाओ। न होइ छै। हम कोठा अटारी उनका देवे के होते तो छप्पर फाड़ के दे।